शिक्षा कोई भिक्षा में ना दे ये हमारा जन्म सिध अधिकार है धिकार है ऐसे एट्यूकेशन सिस्टेम पे जहां हो रहा बच्चों के भविश्य के साथ खिलवार है ये है भी ने कुमार बहुत मेहनत के बाद इन्हीं टीचर की नौकरी लगी है और आज इनका पहला दिन है क्या बात है कि रजिस्टर में पचास बच्चों का नाम रजिस्टर्ड है और तुम लोग पाच ही आयों सार जी आज सोमगान हुआ है शुख्र वार को सब अंडा खागें क्या बात है कि शिर्फ यह ही दिखा रहा है तुम लोग अगो कुछ नहीं आता क्या सार जी टिशर्ण पड़ता है हम लोग अरीव है हम लोगों पाच से आएगा पड़ने क्लिटिश्टर्ग इसकूल आते ही हो तो इसमें कोचीं के कहां से बात आ गया क्लास मैं सार यह कहा था उस समय से ने क्लास चल रहे कब से कहा था बात लगलो सार जी नाया हो य है पिए करने लिए करता है यह कि! हम दाय लोई पो इसकुल ने पता ही कमवा कुन करें दिया इसकुल रहे दाज भी आज पईसा मिले पला आजा पश्ता मिले पला हूँ हाँ छोड चल चल हम उचाई ले चल अरे सर आप किन चक्करें बढ़ गए मोवाईल में नेट पैक नहीं है नहीं तो हमसे वाइफाई ले लिजिए बैठके वाट्साप फेस्बुक यूज कीजिए अरे देख रहे हैं सर यहां पे पढ़ाई का किसी को पढ़ा ही नहीं यहां पे पढ़ाई हो या नहों कोई नहीं पूछता बच्चा खाना खाता है घर भागयाता है और वो आरह है ना जो बच्चा लेकर के देखिए गवो क्या बोलेंगा का बाण माठा साहर को बहले क्या बाद है कभी एकर पईसे भाक आये नहीं खन देए देखिये नियम है कि 75% से हाजरी जिसका कम हो उस बच्चा को पैसा नहीं लिपता है हाँ ता बेगा कि उसको भीज़ता घड़े कम हो अके कर ले हाँ मुण सब कुछो ना जानी अगरा पैसे मिले के चाहिए को होते ही ले हाँ हाँ तो कैसा रहा पहला दिन आपका कुछ सीखे बहुत कुछ सीखे और धीर धीर सब कुछ सीख जाएंगे लग रहा कुछ भूल है हाँ कुछ भी तो नहीं भूले नहीं मैं तो भीदाव फिल मेटाया था यादा है वो बच्चा क्या बोला था अया नाव रखाड़ा माई इट अपाफ बोर देंगी मार के सार फोर देंगा उसा कोई ठीक नहीं है कभी भी कुछ भी कर सकता है लड़ राक लिजिए सेप्टी के लिए तो दोस्तों काफी मेहना तोरी साच के बाद हमने एक एप बनाया है जिसमें बिहार रिलेटर धेर सारी जनकारी और मुझसे रिलेटर जीतना क्वेस्चन है आपको उस सारे क्वेस्चन का जबाप इस एप में मिल जाएगा तो आपको डिप्सक्रिप्शन और कॉमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा गूगल ड्राइब का जहां से आप डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं और आप अपनी नॉलेज इंक्रीज कर सकते हैं और हमारी मदद कर सकते हैं नमस्कर दोस्तों मैं विनेकुमार अभी तक जो आपने देखा वो यह सोचने पर मजबूर करती है कि वाकई फोल्ट कहां पर तो क्या सिक्षा वेवस्ता जिम्मवार है तो इसकूलों में मुफ्त शिक्षा के साथ भोजन, कपड़ा, किताब और यहां तक की साइकल भी दिया जा रहा है तो क्या सिक्षक जिम्मवार है तो जहां तक मैंने देखा है मैं भी सरकारी स्कूल से भी पढ़ा हूँ तो पढ़ाई तो होती है पर कोई भी बच्चा सीरियस नहीं लेता और ले भी क्योंकि कौन सा फेल होने का डर है ढ़े उनको मारने का आदेस ही नहीं है बच्चे को मारने का आदेस ही नहीं और और Mr. कोई तो आहつे दबंग बच्चे होते हैं जो डाइर्क ए कर को सरकारी शकूल के टीचर खाना बनवाए, स्कूल ड्रेस के लिए पैसा बटवाए, खाता खुलवाए, दूध और अंडा खिलाए, दवा खिलाए, चुनाव कराए, बोड एकजाम कराए, बोड एकजाम का कापी चेप करें, और कभी-कभी तो बारात लोग रोख देते हैं और पाटी करके चले जाते ह हैना मास्टर साइब कल शाफ करने के लिए तो क्या बच्चे में फोल्टे तो चोटा बच्चा और पौधा, इस तरह खाट, पानी और महौल मिलता है उस तरह बढ़ता चला जाता है और ईक समय के बात आप उसे चाह के भी नहीं मौँ सकते और जिस तरह का महौल में पढ़ कर तयार करके पहना कर Escape कर अगर बनivo schon शूईधा ना हो तो सब्सक्राइने जाता है फिर वापस भी लाते हैं ओर यहां तक कि स्कूल ड्रeis कपरा और हर चीज का चार्ज लगता है यह तक की स्कूल भी कर दीर और हर चीज़ का वेवश्था अपने पैसे से किया जाता ही और वही बच्चे का नमांकर अगर सरकारी स्कूल बें मोहता है तो किसी तरह द़रा दिया जाता है खाणा खाये ना खाये कोई मतलब नहीं है नहीं सरका लूग है ही खाना किलाने के लिए और द्रेस द्रेस का पैसा दिया जाता है फिर भी बहुत कम बच्चे द्रेस में नजर आते हैं कुछ ऐसे टीचर है जो पढ़ाने के लाइक नहीं और यही सारे टीचर को बदनाम कर रहे हैं इन्हें तो निकालना बहुत जोड़ी है क्योंकि यह आते हैं सेलरी के लिए और बैट कर चले जाते हैं यह मेरा देखा हुआ है और किसी बच्चे को खेल में इतना इंट्रेस्ट क्यों आता है क्योंकि हार की डर और जीत की खुशी और सामने वाले से कम्पिटीशन होती है पर यहां पर एक्जाम तो होगा पर रिजल्ट तो आना नहीं है किसी को खेल होना नहीं है तो कम्पिटीशन किस बात का और वाजी मेडिल स्कूल, हाई स्कूल और ज्यादा से ज्यादा कॉले तक उसके बाद तो तुम्हें गुनिया दिखाई देगी और कुछ समझ में नहीं आने वाला और इस पे हमारे सोनु भाई कुछ कहना चाहिए नमस्कार दोस्तो आप अगर भी पढ़ाई आबर में है तो यह जान लिजे कि हिरोगिरी करने से कुछ नहीं होगा क्लास 7, 8, 9, 10 किसी भी क्लास में है तो हिरेगीरी छोड़ दीजिए क्योंकि हिरोगिरी से कुछ होने वाला नहीं है और यह जरूरी नहीं है और यह जरूरी नहीं है कि ठोकर खाकर ही नोलेज बढ़े ठोकर हमने खाया है तो आपको सीखिए क्योंकि आज हमें कुछ दिखाई नहीं दे रहा है जिस टाइम हमें पढ़ने का मौका मिला था उस टाइम हम सारे समय को मस्ती में गुजार दिए और आज के डेट में हम चाहकर इसलिए नहीं पढ़ सकते हैं कि मेरा जरूर आपको हम यह कहना चाते हैं कि आप अभी सेहीं फोकस किजिए पढ़ाई पे और जर को मजबूत कीजिए क्या आप भी इस सिस्टेम के मारे हैं तो यह आपकी और हमारी बदकिस्मती थी पर यही रहा तो यह हमारी लापरवाही होगी कहते हैं आज के बच्चे कल के भविस है पर इस भविस्सी को राजनीती के चक्की में पीसा जा रहा है तो दोस्तम आपी चाहूँगा कि वीडियो आने में काफी लेट हो जाती है क्योंकि हमें भी बहुत काम होता है और एक बात का विश्वास दिलाता हूँ कि कभी भी आपको कचरा कॉंटेंट देखने को नहीं मिलेगा जो भी मिलेगा फ्रेस मिलेगा मैं चाहता तो सिंपल कॉमेडी बना कर भ्यू ले सकता था पर यह सब करने से कुछ और ही खुसी मिलती है और आपको इस वीडियो को सिरियस लेना है और आपको जिम्मवारी के साथ इसे सेर करना है वीडियो को क्रियर्यटीव कोमन में डाल दूंगा ताकि आपको भी कुछ मदद मिल सके बहुत सारे भाई लोग कहते हैं कि मदद कर दो तो आपको मैं आपका इससे ज़्यादा मदद नहीं कर सकता और यह वीडियो कोई हवाबाजी नहीं था मैं काफी रिसर्च करके और बहुत सारे लोगों से मिलके यहां तक की टीचर लोगों से मिला और उसके बात बनाया तो व दिल से शुक्रिया और शुक्रिया उन सभी लोगों का वीडियो को बनाने में सहायता किये तो दोस्तों हमारे आप को जरूर डाउनलोड करे और हमारी मदद करे